हेलो किसान भाइयों, मैं Shubham कीट विज्ञान विशेषज्ञ आप सभी लोगों का अपने चैनल Krishi Gyan में स्वागत करता हूं। तो किसान भाइयों, आज का जो टॉपिक है कि भिंडी में व्हाइट फ्लाई, जिसे कहते हैं सफ़ेद मक्खी, लग जाने पर आपको करना क्या है। उससे पहले मैं बताने वाला हूं कि सफ़ेद मक्खी का कार्य क्या होता है, वह कैसे कार्य करता है। तो आपको यहाँ पे देख पा रहे हैं कि ये भिंडी का प्लांट्स है। यहाँ पे अगर आप देख पा रहे हो कि बहुत सारे सफ़ेद मक्खी लग गए हैं, जैसा कि आप चित्र में देख पा रहे होंगे। अगर अच्छे से क्लियर देखेंगे तो आपको सफ़ेद मक्खी दिखेंगे। तो मैं आपको बता दूं कि जो सफ़ेद मक्खी का ये एडल्ट है, ये एडल्ट है और ये करता क्या है, ये रस को चूसता है पत्तियों के, मतलब कि ये पूरे पत्तियों के रस को चूस लेता है, जिसके बाद प्लांट ग्रोथ नहीं कर पाती, क्योंकि जो एलिमेंट्स, जो पोषक तत्व प्लांट को चाहिए होता है वो मिल नहीं पाता। ये आपके फसल को सिर्फ बीस परसेंट ही नुकसान करता है किसान भाइयों, और बाकी अस्सी परसेंट जो नुकसान करता है वो नुकसान करता है इसके निफ। अब निफ क्या होते हैं? निफ वो होते हैं जो अंडों से हैच करने के बाद ये पत्तियों के नीचे सतह पर चिपक जाते हैं, जैसा कि आप चित्र में देख पा रहे होंगे, ऐसे निफ होते हैं। चिपक जाने के बाद ये धीरे धीरे प्लांट से सक करते रहते हैं और ये अस्सी परसेंट तक प्लांट के सारे जूस को सक कर ले जाते हैं, जिससे प्लांट में ग्रोथ भी नहीं हो पाती है और साथ में अगर फूल भी लगता है तो फूल गिर जाता है और प्लांट पूरी तरह ग्रोथ नहीं कर पाता है। तो किसान भाइयों, अगर आपके प्लांट में भी ऐसा रोग लग गया है और अगर आप चाहते हैं कि कौन सा केमिकल छिड़काव करें, तो आज हम आपको वही बताने वाले हैं। लेकिन आपसे यही कहेंगे, अगर चैनल पे नए हैं किसान भाइयों तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक्स ज़रूर करें। तो चलिए किसान भाइयों, हम आपको बताते हैं कि आपको केमिकल कंट्रोल में क्या करना है। तो किसान भाइयों, आपको केमिकल कंट्रोल में करना क्या है कि आपको केमिकल कंट्रोल में दो दवा का यूज करना है। पहला दवा है क्लोरोपायरीफास, जो कि ट्वेंटी ई सी में आता है मार्केट में। थ्री एम एल आपको पर लीटर पानी में मिलाकर छिड़काव करना है, मतलब एक लीटर पानी में थ्री एम एल। वही सेकेंड दवा है स्पायरोमेसीफेन, twenty two point nine percent S C में आता है, टू एम एल पर लीटर पानी में मिलाकर यूज करना है और छिड़काव कर देना है। छिड़काव आपको या तो आप मॉर्निंग में एकदम करिए पाँच से सात के बीच में, या तो आप इवनिंग में कीजिए आप पाँच से लेके आठ के बीच में। इसी टाइम आपको छिड़काव करना है। उसके बाद पाँच दिन आपको वेट करना है। पाँच दिन क्या दो दिन में ही आप देखेंगे कि सारे इंसेक्ट मर जाएंगे।
तो किसान भाइयों, आज का वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए स्पेशल है। क्योंकि बहुत सारे किसान कह रहे थे कि हमारे भिंडी में सफ़ेद मक्खी लग जाता है, जैसे कि वाइट फ्लाई लग जाता है, हम क्या करें। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए किसान भाइयों, फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और नमस्कार।